हे मुनीश्वर भरद्वाज, मैं वह सब तुमसे कहता हूँ, मन लगा कर सुनो श्री रामचंद्रजी की कथा कलियोग के पापों को हरने वाली, कल्यान करने वाली और बड़ी सुन्दर है स्वायं भुव मनु और उनकी पत्नी, शत्रूपा, जिनसे मनुश्यों की यहाँ अनुपम स्रिष्टी हुई, इन दोनों पतिपत्नी के धर्म और आचर्ण बहुत अच्छे थे आज भी वेद जिनकी मर्यादा का गान करते है राजा उत्तानपाद उनके पुत्र थे, जिनके पुत्र प्रसिद्ध हरिभक्त धुवजी हुए उन मनुजी के छोटे लड़के का नाम प्रियवरत था, जिनकी प्रशंसा वेद और कुरान करते है पुना देव हुती उनकी कन्या थी, जो कर्दम मुनी की प्यारी पत्नी हुई और जिनों ने आदी देव, दीनों पर दया करने वाले समर्थ एवं कृपालू भगवान कपिल को गर्ब में धारन किया कत्वों का विचार करने में अत्यंत निपुन जिन, कपिल, भगवान ने सांख्य शास्त्र का प्रकट रूप में वर्णन किया, उन स्वायम भूफ, मनुजी ने बहुत समय तक राज्य किया और सब प्रकार से भगवान की आगया, रूप शास्त्रों की मर्यादा का पालन क किया, घर में रहते बुढ़ापा आ गया, परंतु विश्यों से वेराग्य नहीं होता, इस बात को सोच कर, उनके मन में बड़ा दोहक हुआ कि श्री हरी की भक्ती बिना जन्म योही चला गया, तब मनुजी ने अपने पुत्र को जबरदस्ती राज्य देकर स्वयं स्त्री सहित्वन को गमन किया, अत्यंत पवित्र और साधकों को सिध्धी देने वाला तीर्थों में श्रेष्ट नैमिशारण्य प्रसिद्ध है, वहां मुन्यों और सिध्धों के समू बस्ते हैं, राजा मनो हृदय में हर्शित होकर वहीं चले, वे धीर बुद्धी वाले राजा पहुचे, हर्शित होकर उन्होंने निर्मल जल में सनान किया, उनको धर्मधुरंधर राजर्शी जानकर सिध्ध और ज्यानी मुनी उनसे मिलने आये, जहां जहां सुंदर तीर्थ थे, मुन्यों ने आदर पूर्वक सभी तीर्थ उनको करा दिये, उनका शरीर दुर्बल ह गया था, वे मुन्यों के से वलकल वस्त्रधारन करते थे और संतों के समाज में नित्य पुरान सुनते थे, और द्वाजशाक्षर मंत्र उनमो भगवते वासुदेवाय का प्रेम सहिजब करते थे, भगवान वासुदेव के चरण कमलों में उन राजारानी का मन बहुत ही लग गया, वे साग, फल और कंद का आहार करते थे और सच्चिदानन ब्रहमा का स्मरण करते थे, फिर वे श्री हरी के लिए तप करने लगे और मूनफल को त्याक कर केवल जल के आधार पर रहने लगे, रिदय में निरंतर यही अभिलाशा हुआ करती की हम, कैसे उन परम प यानी तत्व वेत्ता लोग जिनका चिंतन किया करते हैं, जिन्हें वेद नेतिनेती यह भी नहीं, यह भी नहीं कहकर निरूपर करते हैं, जो आनन्द स्वरूप, उपाधिरहित और अनुपम हैं, एवन जिनके अंच से अनेक शिव, ब्रहमा और विश्नो भगवान हैं, यदि वेदों में यह वचन सत्य तहा है, तो हमारी अभिलाशा भी अवश्य पूरी होगी, इस प्रकार जल का आहार करके तब करते 6000 वर्ष बीद गए, फिर 7000 वर्ष वे वायू के आधार पर रहें, 10000 वर्ष तक उन्होंने वायू का आधार भी छोड़ दिया, दोनो एक पैर से खड़े रहे, उनका अपार तब देखकर ब्रहमा, विश्नो और शिवजी कई बार मनुजी के पास आए, उन्होंने इन्हें अनेक प्रकार से लल्चाया और कहा कि कुछ वर मांगो, पर ये परम धैर्यवान, राजारानी अपने तब से किसी के दिगाए नहीं द सर्वग्य प्रभु ने अनन्य गती, आश्रे वाले तपस्वी राजारानी को निजदास जाना, तब परम गंभीर और कृपा रूपी अम्रित से सनी हुई यहां आकाशवानी हुई की वर मांगो, मुर्दे को भी जिला देने वाली यह सुंदर वानी कानों के छेदों से हो अम्रित के समान लगने वाले वचन सुनते ही उनका शरीर कुलकित और प्रफुलित हो गया, तब मनुजी दंडवत करके बोले प्रेम हृदय में समाता न था, हे प्रभु, सुनिए आप सेरकों के लिए कल्परिक्ष और कांधिनु हैं, आपके चरण रज की ब्रहमा, विश और शिवजी भी वंदना करते हैं, आप सेवा करने में सुलब हैं, तथा सब सुखों के देने वाले हैं, आप शर्णागत के रक्षक और जर्चेतन के स्वामी हैं, हे अनाथों का कल्यान करने वाले, यदि हम लोगों पर आपका स्नेह हैं, तो प्रसन्न होकर यह वर दीजि कि आपका जो स्वरूप शिवजी के मन में बसता है और जिस की प्राप्ति के लिए मुनी लोग यतन करते हैं, जो काग बुशुन्दी के मन रूपी मान सरोवर में विहार करने वाला हंस है, सगुण और निर्गुण कहकर वेद जिसकी प्रशंसा करते हैं, हे शर्णागत के दोख मिटाने वाले प्रभो, ऐसी कृपा कीजिए कि हम उसी रूप को नेत्र भर कर देखें, राजारानी के कोमल, विन्ययुक्त और प्रेम्रस में पगे हुए वचन भगवान को बहुत ही प्रिय लगे, बक्तवत्सल, कृपानिधान, संपूर्ण विश्व के निवास्थ या समस्त विश्व में व्यापक, सर्वस्मर्थ भगवान प्रकट हो गए। भगवान के नीले कमल, नीलमणी और नीले, जल्युक्त, मेक के समान, कोमल, प्रकाशमय और सरस, श्यामवर्ण, चिनमय, शरीर की शोभा देखकर करोडो कामदेव भी लजा जाते हैं। उनका मुक्षरद, पूर्णिमा के चंद्रमा के समान छबी की सीमा स्वरूप था। गाल और ठोडी बहुत सुन्दर थे, गला शंक के समान, त्रिरेखायुक्त, चढ़ावुतार वाला था। लाल होट, दांत और नाक अत्यंत सुन्दर थे। हसी चंद्रमा की किरनावली को नीचा दिखाने वाली थी। नेत्रों की छवी नए, खिले हुए, कमल के समान बड़ी सुन्दर थी। मनोहर चित्वन जी को बहुत प्यारी लगती थी। टेड़ी भौने कामदेव के धनुष की शोभा को हरने वाली थी। ललाट पटल पर प्रकाश्मय तिलक था। कानों में मकराकृत, मचली के आकार के, कुन्विल और सिर पर मुकुच सुशोभित था। तेड़े, घुंगराले, काने बाल ऐसे सघन थे, मानो भौरों के जुन्ड हो। खृदय पर श्रीवत्स, सुन्दर वनमाला, रत्नजरित हार और मनियों के आभूशन सुशोभित थे। सिंग की सी गर्दन थी, सुन्दर जने उठा। गुजाओं में जो गहने थे, वे भी सुन्दर थे। स्वर्णवर्ण का प्रताश में, पीतांबर बिजली को लजाने वाला था। पेट पर सुन्दर तीन रेखाएं, त्रिवली थी। ना भी ऐसी मनोहर थी, मानो यमुना जी के भवरों की छबी को छीने लेती हो। जिन में मुनियों के मन रूपी भौरे बस्ते हैं, भगवान के उन चरण कमनों का तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता। भगवान के बाय भाग में सदा अनुकूल रहने वाली, शोभा की राशी जगत की मूलकारन रूपा आदी शक्ती श्री जानकी जी सुशोबित हैं, जिनके अंच से गुणों की खान अगनित लक्ष्मी, पारवती और ब्रहमानी, त्रिदेवों की शक्तिया उत्पन्न होती हैं, तथा जिनकी भौंग के इशारे से ही जगत की रचना हो जाती हैं, वही भगवान की स्वरूपा शक्ती श्री सीताजी श्री रामचंदर जी की बाई और स्थित हैं, शोभा के समुद्र श्री हरी के रूप को देखकर मनुष्टरूपा नेत्रों के पठ, पलके, रोके हुए एक तक स्थब्ध रह गए, उस अनुपम रूप को वे आदर सहित देख रहे थे और देखते देखते अगाते ही ना थे, आनंद के अधिक वर गिर पड़े। कृपा की राशी प्रभू ने अपने करकमनों से उनके मस्तकों का स्पर्ष किया और उन्हें तुरंथ ही उठा लिया। पूरी हो गई। फिर भी मन में एक बड़ी लालसा है। उसका पूरा होना सहज भी है और अत्यंत कठिन भी किसी से उसे कहते नहीं बनता। क्योंकि वह उसके प्रभाव को नहीं जानता वैसे ही मेरे हृदय में संशय हो रहा है। हे स्वामी। आप अंतर्यामी हैं इस ये उसे जानते ही है। मेरा वह मनोरत पूरा कीजिए। भगवान ने कहा हे राजन। संकोच छोड़कर मुझसे मांगो। तुम्हें न दे सकू ऐसा मेरे पास कुछ भी नहीं है। राजा ने कहा हे दानियों के शिरो में। हे कृपानिधान। हे नात। मैं अपने मन का सच्चा भाव कहता हूं कि मैं आपके समान पुत्र चाहता हूं। प्रभु से भला क्या छिपाना। राजा की प्रीती देखकर और उनके अमूल्य वचन सुनकर करुणा निधान भगवान बोले ऐसा ही हो। हे राजन। मैं अपने समान दूसरा कहा जाकर खोजू। आथा स्वयन ही आकर तुम्हारा पुत्र बनूँगा। शत्रूपा जी को हाथ जोडे देखकर भगवान ने कहा है देवी। तुम्हारी जो इच्छा हो सोवर मांग लो। शत्रूपा ने कहा है नाथ। चत्र राजा ने जोवर मांगा है कृपालू। वह मुझे बहुत ही प्रिय लगा। परंतु है प्रभु। बहुत दिथाई हो रही है। यध्यपी है भक्तों का हिट करने वाले। वह दिथाई भी आपको अच्छी ही लगती है। आप ब्रहमा आधी के भी पिता, उत्पन्म करने वाले, जगत के स्वामी और सबके ह्रिदय के भीतर की जानने वाले ब्रहमा है। ऐसा समझने पर मन में संदे होता है, फिर भी प्रभु ने जो कहा वही प्रमाण सत्यक है. मैं तो यहां मांगती हूँ कि हे नाथ, आपके जो निजन हैं, वे जो अलोकिक, अखंड, सुख पाते हैं, और जिस परमगती को प्राप्थ होते हैं. हे प्रभु, वही सुख, वही गती, वही भक्ती, वही अपने चर्णों में प्रेम, वही ज्यान और वही रहनसन क्रिपा करके हमें दीजिए. रानी की, कोमल, गूर और मनोहर श्रेष्ट वाक्य रचना सुनकर क्रिपा के समुद्र भगवान कोमल वचन बोले तुम्हारे मन में जो कुछ इच्छा है, वह सब मैंने तुमको दिया, इसमें कोई संदेह न समझना. हे माता, मेरी क्रिपा से तुम्हारा अलोकिक ज्यान कभी नश्ट न होगा. तब मनों ने भगवान के चरणों की वंदना करके फिर कहा है प्रभू. मेरी एक विंती और है. आपके चरणों में मेरी वैसी ही प्रीती हो जैसी पुत्र के लिए पिता की होती है. चाहे मुझे क कोई बड़ा भारी मूर्थ ही क्यों न कहे. जैसे मनी के बिना साप और जल के बिना मचली नहीं रह सकती, वैसे ही मेरा जीवन आपके अधीन रहे, आपके बिना न रह सके. ऐसा वर मानकर राजा भगवान के चरण पकड़े रह गए. तब दया के निधान भगवान ने कहा ऐसा ही हो. अब तुम मेरी आग्या मानकर देवराज इंद्र की राजधानी अमरावती में जाकर वास करू. हे तात, वहां स्वर्प के बहुत से भोग भोग कर कुछ काल बीच जाने पर तुम अवद के राजा होंगे. तब मैं तुम्हारा पुत्र हूँगा. इच्छानिर करके भक्तों को सुख देने वाले चरित्र करूँगा. जिन चरित्रों को बड़े भाग्यशाली मनुष्य आदर्शित सुमकर, ममता और मत्याकर, भवसागर से तर जाएंगे. आदिशक्ती यहां मेरी स्वरूप भूता, माया भी, जिसने जगत को उत्पन्न किया है, अवत क्रिपानिधान भगवान बार-बार ऐसा कहकर अंतरधान हो गए. वे स्त्रीपुरुष, राजारानी, भक्तों पर क्रिपा करने वाले भगवान को हृदय में धारन करके कुछ काल तक उस आश्रम में रहे. फिर उन्होंने समय पाकर सहे जी बिना किसी कष्ट के शरीर छोड कर अमरावती इंद्र की पूरी में जाकर वास किया. याग्यमल के जी कहते हैं है भरदवाज. इस अत्यंत पवित्र इतिहास को शिवजी ने पारवती से कहा था. अब श्रीराम के अवतार लेने का दूसरा कारण सुनो.